Hi friends, welcome to archhiisworld. आप सभी का स्वागत है आपके अपने कुकिंग चैनल archhiisworld में। उम्मीद करती हूँ बहुत ही अच्छे से होंगे, मज़े में होंगे। फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं आलू गोभी की बहुत ही मज़ेदार सब्जी, जिसे कि नॉर्थ इंडियन स्टाइल में बनाने वाले हैं और बहुत ही आसान तरीके से बना सकते हैं आप इसे लंच और डिनर के वक्त। तो चलिए ज़्यादा देर नहीं करते और रेसिपी को कर लेते हैं स्टार्ट। तो इसके लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने नॉर्मल आलू लिया है आधा किलो, एक गोभी का फूल है, आपको जितने लोगों के हिसाब से बनाना है उस हिसाब से आप ले सकते हैं। इसको हमने नॉर्मल साइज़ में कट कर लेना है। कढ़ाई को रख दिया है मैंने गर्म होने के लिए। सबसे पहले हम आलू को करेंगे फ्राई। तो आलू को एक तरफ हमने फ्राई होने के लिए यहाँ पर देख सकते हैं डाल दिया है और मीडियम से हाई फ्लेम के ऊपर ही हमें फ्राई करना है ताकि आलू में जो है वो क्रिस्पीनेस नहीं रहे, आलू जो है वो थोड़े से क्रिस्पी रहें। तो अगर तेज़ आंच के ऊपर हम आलू को फ्राई करते हैं तो आलू के अंदर क्रिस्पीनेस आ जाता है, आलू सॉफ्ट नहीं होते और झटपट से आलू फ्राई हो जाते हैं। दूसरी तरफ हमने थोड़ा सा गुनगुने पानी के अंदर गोभी को पाँच मिनट के लिए डिप करके रख दिया है ताकि गोभी जो है अच्छे से क्लीन हो जाए। तो इसी ऑयल के अंदर अब हम गोभी को भी फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे आलू जो है अच्छी तरीके से फ्राई हो चुका है, देख सकते हैं आप इसका आलू को टेक्सचर। तो मैंने इसको एक प्लेट के अंदर निकाल लिया है और अब इसके अंदर हम गोभी को डालेंगे और गोभी को फ्राई कर लेंगे। गोभी को भी तीन से चार मिनट लगेंगे फ्राई होने में। फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सब्जी बनने वाली है ये। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और अपना फीडबैक हमारे साथ ज़रूर शेयर करें। तो यहाँ पर मैंने गोभी को भी इसके अंदर ऐड कर दिया है और ऐड करने के बाद मीडियम से हाई फ्लेम के ऊपर ही हमें गोभी को पकाना है। लेकिन गोभी को पकाते वक्त हम इसको थोड़ा सा ढक देंगे ताकि जल्दी से ये पक जाए और अच्छी तरीके से पक जाए। तो तीन से चार मिनट के अंदर हमारी गोभी भी पक के तैयार हो जाएगी। उसके बाद हम लगाएंगे इसको तड़का और तड़का लगाने के लिए जिन मसालों का यूज़ करने वाले हैं वो देख लेते हैं। तो यहाँ पर प्लेट के अंदर देख सकते हैं, एक चम्मच है गरम मसाला, एक चम्मच है धनिया पाउडर, एक चम्मच है लाल मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच है हींग का, नमक स्वाद के अनुसार है, एक छोटा चम्मच है जीरा और आधा चम्मच जो है वो पिसी हुई हल्दी है। तो इसके अंदर मैं पिसी हुई हल्दी का यूज़ कर रही हूँ, आप नॉर्मल हल्दी का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हम विलेज स्टाइल में बनाने वाले हैं इस रेसिपी को, इसलिए मैंने पिसी हुई हल्दी का यूज़ किया है। और यहाँ पर देख सकते हैं गोभी भी बहुत अच्छे से फ्राई हो चुकी है, तो हमने इसको निकाल लिया है। यहाँ पर मैंने तीन प्याज और आठ से दस लहसुन की कलियों का यूज़ किया है। इस तरीके से इसको मैंने बारीक कट कर लिया है और इसका हम तड़का लगाएंगे। तो देख सकते हैं इसी ऑयल के अंदर सबसे पहले हमने जीरे को ऐड कर दिया है। जीरा जैसे ही अच्छे से भुन जाए, उसकी खुशबू आनी स्टार्ट हो जाए, तो बस एक एक करके हम सारे मसाले इसके अंदर ऐड करेंगे। लेकिन सबसे पहले हमें डालना है प्याज और लहसुन जो हमने कट करके रखा था, और इसके अंदर मैंने दो हरी मिर्चें भी कट करके रखी थी। तो इसको अच्छे से हमें चला लेना है। अब मीडियम से स्लो फ्लेम के ऊपर ही हमें इसको भूनना है ताकि प्याज अच्छे से भुन जाए।
और भुनने के बाद हमें इसको पूरा ब्राउन नहीं करना, बस इसका कलर चेंज हो जाए तो ये देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो चुका है, प्याज भुन चुका है। तो बस एक एक करके हम सारे मसाले अब इसके अंदर ऐड करेंगे। मसाले ऐड करने से पहले यहाँ पर मैंने एक बड़ा चम्मच जो है वो इसके अंदर ऐड किया है क्रीम का। अब इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे यहाँ पर इस तड़के के अंदर। अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसके अंदर मसाले ऐड करेंगे। तो जो भी प्लेट के अंदर आपने मसाले देखे थे एक एक करके हम सारे मसाले इसके अंदर डालते जाएंगे। और गैस की फ्लेम जो है वो मीडियम से स्लो के बीच में हमने रखी हुई है और अच्छे से इसको चला लेंगे और चलाने के बाद फिर हम इसको पकाएंगे। खुशबू के लिए इसके अंदर हमने एक चम्मच कस्तूरी मेथी का यूज़ किया है और यहाँ पर हमने डाला है दो चम्मच बेसन और इसको अच्छे से हमें भून लेना है। अब सभी मसालों को इस तड़के को अच्छे से भून लेना है। आपकी आलू गोभी की सब्जी के अंदर इतना परफेक्ट टेस्ट आने वाला है कि आप बस खाते ही रह जाएंगे। इसका कलर, टेस्ट, टेक्सचर सब आपको बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट मिलने वाला है। तो बस इस तड़के को आपने अच्छी तरीके से भून लेना है क्योंकि इसी का स्वाद आपकी सब्जी के अंदर आने वाला है। और 10 मिनट के अंदर ये सब्जी बनके तैयार हो जाती है क्योंकि हमारे आलू और गोभी जो है पहले से फ्राई हैं, ऑलमोस्ट बनके तैयार हैं। बस इसके साथ हमें मसाले के साथ अच्छी तरीके से उसको मिक्स करना है। तो देख सकते हैं मसाला अच्छे से हमारा भुन चुका है, ऑयल रिलीज़ होना स्टार्ट हो चुका है। तो बस अब हमें इसके अंदर पानी डाल देना है, एक गिलास पानी। गैस की फ्लेम मीडियम से हाई के बीच में रखेंगे और पानी को ऐड कर देंगे। और ऐड करने के बाद फिर हम इसके अंदर आलू और गोभी को मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पर मैंने इसके अंदर देख सकते हैं पानी को ऐड कर दिया है और पानी ऐड करने के बाद हम इसके अंदर सब्जियों को मिक्स कर देंगे और मीडियम से हाई फ्लेम के ऊपर इसको पाँच से सात मिनट के लिए पकने देंगे और हमारी सब्जी बनके तैयार हो जाएगी। और हमें मतलब मसालेदार सब्जी बना रहे हैं हम, आलू गोभी की तरी वाली सब्जी नहीं बना रहे। आप तरी वाली सब्जी भी बना सकते हैं, वो आपकी मर्ज़ी है कि आपको ग्रेवी वाली खानी है या फिर सूखी सब्जी खानी है। तो हमने अब इसके अंदर आलू और गोभी को ऐड कर देना है और ये देख सकते हैं आलू और गोभी जो है वो बिल्कुल तैयार है कि जल्दी से सब्जी बन जाए और डिनर तैयार हो जाए। तो बस अब हम इसको ऐड कर देते हैं और ऐड करके थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। तो जब तक हमारी सब्जी बनती है ना, आप एक छोटा सा काम कर लेके अगर चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। अपना प्यार और सपोर्ट हमारे साथ बनाए रखें और आपको इसी तरीके की प्यारी प्यारी सी रेसिपीज़ मिलती रहेंगी। सिंपल इंडियन स्टाइल रेसिपी जो कि हम खाना पसंद करते हैं और आजकल के समय में इस तरह की रेसिपीज़ बनना बहुत कम हो चुकी है। तो बीच-बीच में हम इस तरीके की ट्रेडिशनल सब्जी लेकर आते रहेंगे। तो ये देख सकते हैं पाँच से सात मिनट के बाद कुछ इस तरीके का लुक है। मसाला अच्छी तरीके से आलू और गोभी के साथ मिक्स हो चुका है, सब्जी हमारी बनके तैयार हो चुकी है। तो गैस की नॉब को हम कर देते हैं ऑफ और ये देख सकते हैं थोड़ा सा ठंडा होने के बाद सब्जी का फाइनल लुक।
इसका कलर देखें, टेक्सचर देखें और बहुत ही प्यारी खुशबू आ रही है और जब आप इसको खाएँगे ना तो खाते ही रह जाएँगे। तो हम डिनर में इसको रात के चपाती के साथ और राइस के साथ खाने वाले हैं। जल्दी से आ जाएँ और आप टेस्ट करें हमारे साथ, बल्कि डिनर करें और डिनर करके बताएँ कि आपको ये सब्ज़ी कैसी लगी है। और अगर थोड़ी भी पसंद आए तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो जब तक आप इसको टेस्ट करते हैं, मैं आती हूँ एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thanks for watching.